हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल में। सो दोस्तों, आज का जो वीडियो है उसमें मैं आपको बताऊंगा one U I three point zero के कुछ नए फीचर्स। ठीक है, आपको पता ही है one U I three point zero update आना स्टार्ट हो चुका है। अभी हाल ही में जो है हमारे एस टेन लाइट इस डिवाइस को one U I three point zero का अपडेट मिल चुका है। तो मैं आपको कुछ यहाँ पे स्क्रीनशॉट्स दिखाऊंगा, क्योंकि मेरा फ्रेंड जो है वो एस टेन लाइट यूज़ करता है, लेकिन वो मुझसे दूर है। उसने मुझे बताया कि one U I three point zero का मेरे डिवाइस में अपडेट आ चुका है। तो मैंने कहा कि जो आपके डिवाइस में नए फीचर यहाँ पे ऐड हुए हैं तो मुझे स्क्रीनशॉट भेजिए। तो मैं आपको वो स्क्रीनशॉट दिखाऊंगा कि कौन-कौन से यहाँ पे फीचर्स जो है ऐड हुए हैं। फ़िलहाल उसको इतनी जानकारी नहीं थी, फिर भी उसने कुछ स्क्रीनशॉट मुझे भेजे हैं कि उसमें क्या-क्या चेंजिंग, चेंजिंग आई हैं अपडेट आने के बाद। तो मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा, तो बने रहिए। और दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे इस तरह की अमेजिंग वीडियोस अपलोड होती रहती हैं। और दोस्तों, जैसे कि अभी तो मेरे डिवाइस में मेरा जो एस टेन है उसको, अ, ट्वेंटी जनवरी को जो अपडेट आएगा, तो जैसे ही अपडेट आएगा तो मैं उसके ऊपर फुल रिव्यू का वीडियो बनाऊंगा, पूरा वीडियो कि one U three point zero में कौन-कौन से फीचर्स ऐड हुए हैं, बिल्कुल नए फीचर, बिल्कुल लेटेस्ट फीचर जो भी रहेंगे, बारीकी से सारे फीचर को मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। फिलहाल अभी मुझे जो फीचर्स यहाँ पे पता लगे हैं मैं उनके बारे में आपको बताऊंगा, तो देखते रहिए। दोस्तों, पहला जो फीचर यहाँ पे हमारा ऐड हुआ है वो हमारा जो मेन्यू है, मतलब कि जब आप अपना मेन्यू आप ओपन करते हैं तो उसके जो आइकन अरेंजमेंट्स हैं, जो आपके आइकन शो होते हैं, वो बिल्कुल चेंज हो चुके हैं। आप स्क्रीनशॉट यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, ये बिल्कुल यहाँ पे चेंज हो चुके हैं, जो अरेंजमेंट है इनकी ये चेंज हो चुकी है one U I three point zero update आने के बाद। अब जो नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्या चेंज हुए हैं चलिए उस पर देखते हैं। नेक्स्ट जो हमारा सेटिंग्स वगैरह जो है वो चेंज हो चुकी हैं, पहले से बहुत ज़्यादा यहाँ पे फ़र्क पड़ा है। जो आपकी सेटिंग्स आती हैं जब आप अपनी सेटिंग्स यहाँ पे ऑन करते हैं वो बिल्कुल यहाँ पे चेंज हो चुके हैं one U I three point zero update आने के बाद। अब हम थर्ड जो सेटिंग हमारी चेंज हुई है, मतलब थर्ड जो ऑप्शन है वो कौन सा है। थर्ड जो यहाँ पे चेंज हुआ हमारा जो डायलिंग पैड है, हाँ जी, जो डायलिंग पैड है हमारा वो भी पहले से थोड़ा बहुत यहाँ पे चेंज होके आया है। तो जब आप अपडेट आएगी तो आपको मैं यहाँ पे पूरा डिटेल में बताऊंगा। लेकिन जो लास्ट फीचर है वो बहुत ही अमेजिंग लगा मुझे, वो हमारे नोटिफिकेशन के ऊपर, मतलब कि जो हमारा जो नोटिफिकेशन पैनल है ना हमारा, वो बिल्कुल चेंज हो चुका है, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो चुका है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल रहा है ऊपर डिवाइसेस और मीडिया का ऑप्शन आपको ऊपर टॉप में मिल रहा है। ठीक है, ये नए ऑप्शन यहाँ पे ऐड हुए हैं। जो आपका नोटिफिकेशन पैनल है वो बहुत ही कमाल का हो चुका है। तो मुझे ये नोटिफिकेशन पैनल सबसे बढ़िया लगा। तो जैसे ही अपडेट आएगी गैलेक्सी एस टेन में तो मैं फुल रिव्यू यहाँ पे वीडियो बना दूंगा, तो आप मेरे चैनल के साथ बने रहिए। और दोस्तों, आज का वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स पे कमेंट कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और ये था आज का video. So bye bye, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।